हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक और नए फ्रेश वीडियो में। आज हम बात करने वाले हाई क्रॉस के बारे में फिर से, बिकॉज हाई क्रॉस को अनवील कर दिया गया इंडोनेशिया में और सारे फीचर्स, सारे इंजन ऑप्शंस और सारे वेरिएंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई है एंड साथ के साथ डायमेंशंस के बारे में भी एक्सक्लूसिव जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। कब लॉन्च होगी, किस प्राइस पर होगी, सब कुछ बताऊंगा, बिकॉज डीलर्स का कहना है कि 22 लाख से शुरू होगी। अच्छा प्राइस लग रहा है, 22 लाख एक बढ़िया अमाउंट हो सकती है, but let's see base model में क्या मिलता है, फीचर्स कैसे होंगे और टॉप मॉडल कितने का है, वो वीडियो के एंड तक बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देख लें। Now let's begin with the Hycross. अब जो इंडोनेशिया में लॉन्च की गई है उसका नाम जेनिक्स रखा गया है, इनोवा जेनिक्स। तो थोड़ी सी उसकी फोटो वीडियो आप देखें, एंजॉय करें। मैं साथ साथ इसके लुक्स के बारे में आपको बता देता हूँ। पहले तो 25 नवंबर को इसको अनवील किया जाएगा इन मुंबई। प्रॉपर वीडियो आपके लिए मिल जाएगी, चैनल के ऊपर आपको अपलोड कर दी जाएगी। रही बात इसके वेरिएंट्स की, तो यहाँ पर जो फोटो लगा रहा हूँ ये इसके बेस वेरिएंट की है, बिकॉज इसमें कोई फॉग लैम्प, कोई एलईडी डीआरएल्स नहीं है, बट अलॉय व्हील्स हैं। बट ये जेनिक्स का बेस मॉडल है, हमारे वाले यहाँ पर अलॉय व्हील्स नहीं होंगे, ये बात तो पक्की है। लेकिन अगर टॉप मॉडल भी देखेंगे तो वहाँ पर आपको व्हील्स का डिज़ाइन, फॉग लैम्प्स और साथ में जो फ्रंट में आप देख सकते हैं कि एलईडी डीआरएल्स हैं वो काफ़ी डिफरेंट नज़र आएंगे। अब यहाँ पर दो वेरिएंट है, देख सकते हैं। V variant would be the middle variant, G variant यहाँ पर हाइब्रिड वाला है, वो टॉप वाला दिखाया गया है जो जेनिक्स का है। बट ऑफकोर्स अगेन वही बात आ जाती है कि जो इंडिया वाला होगा वो डिफरेंट होगा। आप इनकी जो नंबर प्लेट जहाँ पर लगती है वहाँ पर नेम प्लेट लिखी, वहाँ पर देख सकते हैं कि हाइब्रिड एक में लिखा है, एक में हाइब्रिड ईवी नहीं लिखा है। Now let's move on to the dimension. सबसे पहले बात करते हैं डायमेंशन। अब क्योंकि ये एक नई मोनोकोक चेसी है, रियर व्हील ड्राइव को छोड़कर ये फ्रंट व्हील ड्राइव हो गई है जो कि इनोवा में बेसिकली था। डायमेंशंस में भी काफ़ी फर्क है। Length wise 4755 mm length बढ़ गई है, विड्थ भी बढ़ गई है, हाइट हालांकि सेम है और व्हील बेस बढ़ गया और ओवरहैंग्स है उसे भी शॉर्ट कर देंगे, विच मीन्स जो कैबिन में स्पेस है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। अब जिनको ओवरहैंग्स नहीं पता, बेसिकली एक फ़ोटो यहाँ लगा रहा हूँ तो उसमें जो फ्रंट एंड है और एंड एंड है वो आपको पता लग जाएगा, काफ़ी हद तक आइडिया अच्छा लग जाएगा कि ओवरहैंग्स किसको कहते हैं। वो थोड़े शॉर्टर रखे गए, छोटे हो गए हैं। अब फीचर्स इस गाड़ी के मेजर हाईलाइट होने वाले हैं। देखो दिखने में तो अच्छी लगी रही है, जहाँ पर आपको full LED headlamp setup, LED DRLs, fog lamps LED, front fog lamps के साथ साथ आपको जो डीआरएल्स है वो भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। उन्होंने इंटीग्रेट किया इसको फॉग लैम्प हाउसिंग की जगह पे। अलॉय व्हील्स भी जेनिक्स के अच्छे लग रहे हैं। अब इंडियन वेरिएंट में कौन से होंगे वो टाइम बताएगा। अब ये हाइब्रिड सिस्टम के साथ भी आती है, 2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है, नॉन हाइब्रिड भी आएगा और हाइब्रिड भी आएगा। अब हाइब्रिड के साथ इसकी माइलेज 23 KMPL की हो जाएगी, 22-23 KMPL एक अच्छी माइलेज है इस सेगमेंट की अगर हम स्पेसिफिकली बात करें, it's the best in the lot. And अब फीचर्स में आपको लार्ज पैनोरामिक सनरूफ और सबसे बड़ा major feature is ADAS features. अब जेनिक्स में है और जितनी अभी तक हमें नॉलेज है इंडियन वाले वेरिएंट यानी कि हाई क्रॉस में भी ADAS Features होंगे, जिसमें आपको वो adaptive cruise control, forward collision warning, उसके साथ साथ आपको मिलेंगे लेन कीप असिस्ट है, ऑटोमेटिक इमरजेंसी ब्रेकिंग है और ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन के साथ साथ रियर में भी आपको ट्रैफिक अलर्ट का सिस्टम जो है वो सारा मिलने वाला है। तो ये सारे ADAS Features इसमें प्रेजेंट होंगे इन द टॉप वेरिएंट.
अब अगर इंटीरियर में you know luxury features की बात करें तो ड्यूल टोन इंटीरियर थी, leatherette seats, electrically adjustable large sofa seats with extendable footrest, तो नीचे जो खुल के आ जाते हैं जैसे कि हमें किया कार्निवल में देखने को मिलते हैं वैसे ही आपको मिलेंगे। एलईडी मूड लाइटिंग है, ड्यूल जोन क्लाइमेट कंट्रोल है, पेडल शिफ्टर्स है, वेंटिलेटेड सीट्स हैं, कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी है और 10 इंच की सामने तो स्क्रीन है ही है, पिछले पैसेंजर्स के लिए भी दो दो दस दस इंच की स्क्रीन्स आपको मिल जाती हैं, बट इंडोनेशिया में। अब देखना ही होगा कि यहाँ पर हमारे पास इंडियन वेरिएंट में भी पीछे वाली स्क्रीन, पीछे वाली सीट्स पे स्क्रीन्स होंगी या नहीं। अब क्लाइमेट कंट्रोल जो है वो अलग से आप कंट्रोल कर सकते हो टेम्परेचर सेकंड रो पैसेंजर्स के लिए। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक है, ऑटो होल्ड फंक्शन है, ड्राइव मोड्स भी सिलेक्ट कर सकते हो। अब देखना ये होगा कि इंडिया में भी ये सारे फीचर्स आते हैं नहीं। जितना मेरे को अभी तक नॉलेज है, जितनी सोर्सेज ने हमें बताया कि सारे फीचर्स सेम होंगे और लुक्स भी बिल्कुल सेम होने वाले हैं, कोई भी फ़र्क नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ कहीं ना कहीं probably you know alloy wheels और ड्यूल टोन इंटीरियर में कलर जो डिफरेंट है, जैसे यहाँ पर वाइट सिल्वर ब्लैक होगा, बाहर ब्राउन मोका रखा गया है, कॉफ़ी वाला कलर रखा गया है। तो लेट्स सी इंडिया वाले में इंटीरियर किस तरीके का एग्जैक्टली आता है, तो उसकी एक फ़ोटो लगा देता हूँ आपके लिए, काफ़ी अच्छा आइडिया हो जाएगा। रही बात इसके अब सबसे इंपॉर्टेंट इंजन की। देखो इंजन वाइज दो लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है। पावर्स अभी भी सामने नहीं आई हैं, इंडोनेशिया वाले की भी हमें एग्जैक्ट पावर्स नहीं पता है, बट एक अच्छी खासी पावर जनरेट करके देंगे और ऑफकोर्स hybrid system में तो वो पावर ज़्यादा होगी भी। और रही बात इसके प्राइस की, तो अभी वाली जैसे इनोवा क्रिस्टा 18 लाख से 24 लाख एक शोरूम आती है, ये वाली उससे पहले शुरू हो जाएगी, यानी कि बाईस, सॉरी हाँ बाईस लाख के आसपास इसकी जो प्राइस है वो शुरू होगी। टॉप मॉडल जाएगा 27.99 लाख एक शोरूम का, जो कि अभी प्राइस सामने लीक हुई है। अब what do you think about this particular MPV SUV? बहुत बढ़िया, शानदार, एक बहुत ही माचो लुक के साथ ये लॉन्च होने वाली है। ट्वेंटी फिफ्थ को अनवील है, प्राइसिंग आएगी इसकी जनवरी में, अभी नहीं। तो इस वजह से मुझे थोड़ा सा लगता है कि जो ये लीक प्राइसिंग है ये एक स्पेकुलेशन ही है, ये कोई लीक्ड नहीं है, बिकॉज 27.99 ऐसे फिगर लगती है कि वो एक लीक प्राइसिंग है। अब लीक प्राइसिंग इतनी जल्दी नहीं आ सकती, जनवरी में होनी है। अभी टोयोटा वालों ने भी डिसाइड नहीं किया होगा कि इसकी प्राइस रखनी क्या है, अभी फीडबैक लेंगे। ये ट्वेंटी फिफ्थ को अनवील इवेंट होगा तो मीडिया से भी फीडबैक लिया जाएगा कि आप क्या सोचते हैं इसकी प्राइस कितनी होनी चाहिए। हाँ ये ज़रूर है कि हाई क्रॉस की जो बुकिंग्स हैं डीलर लेवल पे तो शुरू हो गई हैं, ऑफिशियली ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर से वो भी शुरू हो जाएंगी। तो आप किस बात का वेट कर रहे हैं? Toyota Innova Hycross कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दें। और मारुति सुजुकी भी इसी तरह की बड़ी एमपीवी लॉन्च करेगा, बट उसको अभी थोड़ा टाइम है, वो आएगी जून जुलाई अगस्त 2023 तक, ये काफ़ी जल्दी आ जाएगी। टोयोटा की तरफ से लेटेस्ट ऑफरिंग होने वाली है जो कि जेन्युइनली काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे, तो कहीं ना कहीं फॉर्च्यूनर से भी बेटर लग रही है। सॉरी फॉर्च्यूनर लवर, अगर आपको फॉर्च्यूनर अच्छी लगती है, मुझे तो ये ज़्यादा प्रीमियम लग रही है, बिकॉज देखो वो ये आता है कि दिखने में तो अच्छी है ही है, फीचर्स भी मिल रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं फॉर्च्यूनर में मिसिंग रहते हैं। अब व्हाट डू यू थिंक नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दें, अपने ओपिनियन ज़रूर शेयर करें। ट्वेंटी फिफ्थ को प्रॉपर वीडियो इसकी मिल जाएगी, सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Until then drive safe, take care, bye bye.